अखिल भारतीय पिछड़ा वर्ग एवं अल्पसंख्यक समुदाय कर्मचारी महासंघ ने बुधवार यानी आज भारत बंद का आह्वान किया है। अन्य पिछड़ा वर्ग की गणना नहीं कराने के केंद्र के फैसले के विरोध में हड़ताल का आह्वान किया गया है। इसके साथ ही वामसेफ ने कई अन्य मुद्दों को भी उठाया है। कौन से हैं ये मुद्दे और भारत बंद से कहां कितना असर पड़ेगा, देखिए ये रिपोर्ट। जाति आधारित जनगणना की मांग को लेकर आज भारत बंद का आह्वान किया है। पिछड़े और अल्पसंख्यक समुदाय संघ के सदस्यों की ओर से भारत के कई हिस्सों में हड़ताल होगी। वामसेफ के अध्यक्ष वामन मेश्राम ने कहा कि हमारे भारत बंद आंदोलन को राष्ट्रीय परिवर्तन मोर्चा, भारत मुक्ति मोर्चा, बहुजन मुक्ति मोर्चा और कई अन्य संगठनों ने समर्थन दिया है, क्योंकि केंद्र सरकार ने अन्य पिछड़ी जातियों की जाति आधारित जनगणना कराने से इनकार कर दिया है। उन्होंने चुनावों में ईवीएम के इस्तेमाल और निजी क्षेत्रों में SC, ST, OBC के लिए आरक्षण को लागू न करना और पुरानी पेंशन योजना को फिर से शुरू करने की भी मांग जैसी समस्याओं को उठाया है। तो वहीं बिहार के मुख्यमंत्री Nitish Kumar ने कहा कि जातिगत जनगणना हो जाने से सरकार को सभी समाज के लोगों के लिए काम करने में सहूलियत हो जाएगी। संख्या पता चल जाने के बाद विकास योजना बनाने में मदद मिलेगी। हालांकि इससे पहले लोकसभा में एक प्रश्न के लिखित उत्तर में गृह राज्य मंत्री Nityanand Rai ने कहा था कि भारत सरकार ने नीति के रूप में SC और ST के अलावा अन्य जातिवार आबादी की जनगणना नहीं करने का निर्णय लिया है। वहीं आज भारत बंद का प्रभाव दिल्ली में तो कम है, लेकिन उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश और तमिलनाडु जैसे राज्यों में देखने को मिल सकता है। और भारत बंद होने की वजह से आम जनता को भी परेशानी का सामना करना पड़ रहा है। दुकानें और सार्वजनिक परिवहन बंद रहने की उम्मीद है। हालांकि सरकार और निजी कार्यालयों, स्कूलों के सामान्य रूप से काम करने की उम्मीद है। Social media पर भी लोग भारत बंद का समर्थन कर रहे हैं। तो वहीं इन सभी मुद्दों पर सरकार बुरे तरीके से घिर चुकी है और इसका फायदा कहीं ना कहीं विपक्ष को हो सकता है। DB Live ki report.